हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि Job Costing और Contract costing के बीच में असल में है क्या डिफरेंस। तो देखो दोस्तों, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो पहले अपलोड की है प्रोडक्ट और पीरियड कॉस्ट में डिफरेंस। तो ऑटोमेटिकली ऐसे ही मैं आपको और भी डिफरेंसेस प्रोवाइड करता रहूँगा। तो उसमें से एक है Job Costing और Contract costing. तो इसी तरीके से आपको ये भी सारे पॉइंट्स आपको आज करवाए जाएंगे। और आपको अगर इसके नोट्स चाहिए, इसके अलावा कोई और भी नोट्स चाहिए कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों अब सबसे पहले बात करते हैं कि Job Costing और Contract costing में असल में क्या डिफरेंस है। तो डिफरेंस के बेस पे सबसे पहले आपके सामने मीनिंग आएगा। तो Job Costing क्या होता है? Ascertain cost that are incurred in undertaking of specific job. कोई एक स्पेसिफिक जॉब को करने के लिए अगर आप कोई चीज़ कर रहे हो, यानी कॉस्ट को असर्टेन कर रहे हो, यानी अगर मुझे एक ऑर्डर मिला है उसके ऊपर मैंने जो कॉस्ट लगी उसको देखा, वो होता है Job Costing. लेकिन अगर आप बात करते हो cost associated with production of specific product as per the contract, customer के साथ स्पेसिफिक कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद जो प्रोडक्ट आपने बनाना है उस प्रोडक्ट के ऊपर या उस पूरी प्रोसेस के ऊपर, उस पूरे कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर क्या कॉस्ट लगी है, वो होता है Contract costing. ये एक स्पेसिफिक जॉब से रिलेट करता है और ये एक कॉन्ट्रैक्ट के साथ रिलेट करता है जो कि हम किसके साथ करते हैं, कस्टमर के साथ, और उसके डिमांड के ऊपर वो प्रोडक्ट बनाया जाता है। लेकिन इसमें डिमांडेड प्रोडक्ट नहीं होता, इसमें आप अपनी मर्जी से भी प्रोडक्ट बना सकते हो। अब बात करते हैं वर्क वॉल्यूम की। तो सीधी सी बात है, अभी मैंने बताया कि कस्टमर से डिमांड करवाओगे तो वो तो बहुत ज़्यादा होती है, तभी Contract costing का नाम है कॉन्ट्रैक्ट, यानी कॉन्ट्रैक्ट मीन्स बड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है और ज़्यादातर बड़े ही होते हैं, तो काम भी ज़्यादा होगा। तो इसलिए काम ज़्यादा किस में है, ऑटोमेटिकली Contract costing में, ना कि Job Costing में। इतना क्लियर हो गया। फिर आता है costing पीरियड। Costing पीरियड क्या है कि कब आप इसे लगाते हो या कब Job Costing की जाती है। तो जब जॉब कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद कॉस्टिंग को देखा जाता है, और इसी तरीके से जब कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तब देखा जाता है, यानी कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम या ड्यूरिंग प्रोसेस या ड्यूरिंग प्रोजेक्ट आप क्या करते हो, Contract costing को देखते हो। जबकि आप Job Costing की बात सिर्फ जॉब को कंप्लीट करने के बाद ही देखते हो। फिर आता है प्रोडक्ट की स्केल क्या है। स्केल मतलब कितना एरिया कवर कर रहा है। तो अगर आप बात करते हो Job Costing की, तो इसमें सिर्फ फ्यू प्रोडक्ट से डील किया जाता है, जबकि इसमें आप प्रोडक्ट से लार्ज स्केल तक डील करते हो, यानी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट में डील करते हो।
फिर आ जाता है स्टेबल, यानी सुटेबल मतलब किस चीज़ के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो Job Costing अगर आप किसी भी मैन्युफैक्चरिंग चीज़ों का काम कर रहे हो या मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हो या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है तो उसमें आपकी Job Costing बेनिफिशियल है। जबकि जो Contract costing है वो आपके लिए तब बेनिफिशियल है अगर आप कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हो ज़्यादातर, यानी अगर आपकी इंडस्ट्री कंस्ट्रक्शन बेसिस है तो आप Contract costing आसानी से कर सकते हो या आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हो तो Job Costing इज़ बेनिफिशियल। इतना क्लियर हो गया। फिर बात करते हैं पेमेंट की। तो पेमेंट आती है कि कब आप Job Costing की पेमेंट यानी इसके अंदर पेमेंट करते हो इस मेथड के अंदर, जब आपकी जॉब या ऑर्डर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद। लेकिन अगर आपकी लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट है, बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है, तो आप इंस्टॉलमेंट में करने के लिए ज़्यादा बेनिफिटेड होते हो, या आप कहते हो कि हम इंस्टॉलमेंट में करेंगे। तो इसमें कोई इंस्टॉलमेंट का बेस नहीं होता, लेकिन इसमें आप इंस्टॉलमेंट में भी कर सकते हो, ये चीज़ कही गई है। फिर आता है कि कहाँ पर आप ये मेथड अप्लाई करते हो या प्रोडक्ट की वर्क का यानी वर्क लोकेशन क्या है वो देखते हो। तो अगर आप Job Costing की बात करोगे तो ये कंपनी का होता है, यानी कंपनी प्रेमिसेस के अंदर ही आप ये सारा काम करते हो अपने ऑर्डर को। लेकिन जो कस्टमर के साथ कॉन्ट्रैक्ट होता है वो कस्टमर की डीलिंग से होता है, या कस्टमर जो चाहता है, तो ऑटोमेटिकली कस्टमर की प्रेफर्ड साइड के ऊपर ही हम क्या करेंगे, काम करेंगे। जो कस्टमर चाहता है उसी से रिलेटेड वो काम किया जाएगा, और इसलिए जो यहाँ पे वर्क लोकेशन होती है वो कस्टमर की प्रेफर्ड साइड होती है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से ये एक लास्ट रह गया था कि स्कोप क्या है। तो ऑटोमेटिकली आपने इतना सा पढ़ा है, इतना ज़्यादा पढ़ा है, तो ऑटोमेटिकली आपको क्लियर हो गया होगा कि Contract costing में काम ज़्यादा होने की वजह से, ज़्यादा बेनिफिट होने की वजह से ऑटोमेटिकली जो स्कोप है वो इसका ज़्यादा होगा और इसका कम ही होगा। तो ये हो गया आपका यहाँ पे दोस्तों। तो एट सेवन पॉइंट जितने भी हैं, सेवन एट पॉइंट्स वो आपको क्लियर कर दिए गए हैं। नोट्स आपको Telegram चैनल पर भी मिल जाएंगे और यहाँ से भी आप कलेक्ट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, उतार सकते हो अपनी नोटबुक के ऊपर। तो ये हो गया आपके लिए दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, समझ आ गई है, तो Like share और subscribe ज़रूर कर देना। कहीं पे प्रॉब्लम है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही है दोस्तों। Thank you very much.